कमजोर उत्पादन और महंगे आयात से बड़ी इलायची के भाव में तेजी देखने को मिल सकती है। दरअसल प्रमुख उत्पादक राज्यों में मौसम की हालत अनुकूल न रहने से 2023-24 के वर्तमान सीजन में बड़ी काली इलायची का घरेलू उत्पादन घटने के संकेत मिले हैं, जबकि नेपाल में उत्पादन घटने से भाव काफ़ी ऊंचा हो गया है, जिससे भारत में इसका आयात करना महंगा पड़ रहा है। इसके चलते बड़ी इलायची का घरेलू बाजार भाव निकट भविष्य में मजबूत रहने की उम्मीद है। वहीं आपको बता दें कि भारत में काली इलायची का आयात नेपाल से होता है, जबकि थोड़ा बहुत आयात भूटान से भी किया जाता है। दरअसल बड़ी इलायची के प्रमुख उत्पादक राज्यों सिक्किम, मेघालय और पश्चिमी बंगाल में इस बार उत्पादन घटने के संकेत मिले हैं। दरअसल कुछ दिन पहले इसके दामों में तेजी आई थी, लेकिन खरीदारी कमजोर पड़ने के बाद भाव एक बार फिर से नरम पड़ गया है। इसके चलते आयात महंगा बैठने लगा है और निकट भविष्य में उम्मीद की जा रही है कि इसके भाव में ज़्यादा गिरावट नहीं आएगी। और वहीं अगर दिल्ली के बाज़ारों की बात की जाए तो दिल्ली के थोक बाज़ारों में पिछले दिनों झुंडी वाली इलायची का भाव 1270 से 80 रुपये प्रति किलो दर्ज किया गया। वहीं कैंची कट का दाम 1310 से 1320 रुपये प्रति किलो रहा। अगर सिक्किम की बात की जाए तो सिक्किम में भी भाव जो है 1050 से लेकर चौदह सौ तिरसठ, पंद्रह सौ रुपये प्रति किलो के बीच देखने को मिल रहे हैं। और नेपाल से इसका आयात खर्च 1360 से 1370 रुपये प्रति किलो बैठ रहा है। इससे भारतीय व्यापारी अभी आयात में ज़्यादा दिलचस्पी नहीं दिखा रहे। दूसरी ओर घरेलू फसल भी काफ़ी कमज़ोर बताई जा रही है। आगामी समय में मांग निकलने की एक उम्मीद है और इस बार उत्पादन प्रांतों में कम बारिश के साथ तापमान काफ़ी ऊंचा रहा है और फसल पर कीड़े और रोगों का प्रकोप भी देखा गया है। ऐसे में उम्मीद की जा रही है कि उत्पादन घट सकता है। दरअसल नेपाल में बड़ी इलायची का स्टॉक लगातार घटता जा रहा है और बढ़ते भाव को देखते हुए उत्पादकों और स्टॉकिस्टों ने माल को रोकना फिलहाल शुरू कर दिया है। इससे आने वाले दिनों में भाव में कुछ और तेजी बनने की संभावना।